Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं mix Veg Paratha. जी हाँ, इस तरह से पराठा बनाकर आपने कभी नहीं खाया होगा। बहुत ही मसालेदार ये पराठा बनेगा, चटपटा और खाने में इतना टेस्टी कि सभी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो चलिए फिर देर ना करते हुए ये मज़ेदार सा, सा पराठा अपने घर पर किस तरह से बनाते हैं, आइए देख लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इतनी सारी वेजीज ली हैं। ये कम से कम पंद्रह वेजीज हैं। पंद्रह वेजीज का मैं बनाने वाली हूँ मज़ेदार पराठा। तो मैं बता देती हूँ कि मैं कौन-कौन सी वेजीज का इस्तेमाल करने वाली हूँ, जिससे आप बहुत ही Tasty Paratha बनाकर अपने घर पर तैयार कर सकते हैं। तो ये मैंने लिया है आधा कप के करीब कटा हुआ प्याज, वन फोर्थ कप के करीब मैंने लिया है हरा धनिया, फ्रेश धनिया, आधा कप मैं डाल रही हूँ इसमें मूली को ग्रेट करके, आधा कप मैंने लिया है गोभी, फूल गोभी, आधा कप ही मैं gazer को चॉप करके ऐड कर रही हूँ, आधा कप के करीब मैंने लिया है methi के पत्ते, सिर्फ मत-, पत्तों का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, दो तीन कटी हुई hari mirch, Tamatar ले रही हूँ मैं फ्रेंड्स, जिसमें से मैंने पल्प निकाल दिया है, सिर्फ Tamatar का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। और ये है ग्रेट किया हुआ adrak, साथ में मैंने लिया है आधा कप के करीब Pattagobi। ये है उबले हुए मटर फ्रेंड्स, मैंने मटर को पहले से उबाल लिया है, इसे हम अभी मैश कर लेंगे। और ये मैंने लिया है, अ, paneer, और साथ में मैंने लिया है कटी हुई Shimla mirch आधा कप के करीब। ये है तीन aloo जिसे मैंने बॉईल करके अच्छी तरह से मैश कर लिया है। और ये है palak के पत्ते कट करके आधा कप के करीब। तो ये सभी वेजीज मैं डालूंगी पराठे में और बनाएंगे बढ़िया सा पराठा। तो चलिए फिर चटपटा पराठा किस तरह से बनाएंगे वो भी देख लेते हैं, क्योंकि मसाले मैं इसमें कम से कम बारह मसालों का इस्तेमाल क-, करने वाली हूँ। तो चलिए मसाले देख लेते हैं। और फ्रेंड्स, ये सभी सब्जियां जो है ना कच्ची खाई जाने वाली हैं, ऐसी कोई बात नहीं है कि इन्हें हमें पका कर पराठे में डालना है। तो चलिए मैं मसाले दिखा देती हूँ। मसालों में मैं ले रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच मैं ले रही हूँ अजवाइन यानी कि Carrom seeds, और मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है धनिया जिसे मैंने क्रश कर लिया है, सूखा धनिया पाउडर फॉर्म में बना लिया है। और आधा चम्मच मैं ले रही हूँ साबुत जीरा, आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने लिया है लाल मिर्च का पाउडर, या टेस्ट के अकॉर्डिंग भी कह सकते हैं। एक चम्मच भर कर डाल रही हूँ अनारदाने का पाउडर, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इससे। एक चम्मच मैंने ली है सूखी कसूरी methi, और वन फोर्थ टीस्पून मैं डाल रही हूँ इसमें हल्दी पाउडर यानी कि Turmeric powder. एक चुटकी मैं इसमें डाल रही हूँ हींग। फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर भी आएगा और हाजमे के लिए भी ये बहुत बेस्ट है। साथ में मैंने लिया है आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें चाट masala चटपटा फ्लेवर देने के लिए। आधा चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें गरम masala. तो ये बारह मसाले डालकर हम बनाएंगे बढ़िया सा वेज पराठा। तो चलिए रखते हैं इसे और इन सभी वेजिस को मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देती हूँ और जो मटर है उन्हें मैं क्रश कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखा देती हूँ। तो डालते हैं इस बाउल में सभी वेजिस को। वेजिस आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो ज़्यादा वेजीज़ का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। किसी को मैंने वन फोर्थ कप के करीब लिया है और किसी को मैंने आधा कप के करीब लिया है। तो ये अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आटा मैं पहले से ही लगाकर तैयार कर चुकी हूँ। बिल्कुल सॉफ्ट आटा मैंने लगाकर तैयार किया है। जब भी आप भरवा पराठे बना रहे हो ना, तो आटे को बिल्कुल सॉफ्ट लगाइए, क्योंकि सॉफ्ट आटे में जो हमारे पराठे हैं ना बहुत अच्छी तरह से बिलकर तैयार हो जाते हैं, तो फटते नहीं हैं। तो फटेंगे नहीं, तो ये भी मैं आपको आगे बताऊंगी। तो डाल दी है मैंने सभी वेजेस एक बाउल में। तो आप यकीन मानिए इतनी वेजेस जा रही हैं तो पराठा हमारा कितना टेस्टी बनेगा। तो ये देखिए मैंने मटर को भी क्रश कर लिया है। तो चलिए मटर भी गए। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इन वेजेस में डालेंगे ये काफ़ी सारे जो हमने मसाले इकट्ठे किए हैं ना, इन्हें डाल देते हैं। वेजेस को बस कट करना में ही टाइम लगता है, पराठा बनाने में हमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो थोड़ी थोड़ी वेजेस को आप फटाफट से कट कर सकते हैं। और ये देखिए सभी मसाले इसमें चले गए। तो मज़ेदार पराठा बनाने के के लिए सब्जियां भी तैयार हैं और ये बढ़िया से मसाले भी तैयार हैं। तो चलिए इसे मैं हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ तब ताकि सभी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। तो ये लीजिए स्टफिंग हो गई हमारी तैयार पराठे की, आप देख ही रहे हैं। और झटपट से मैं आपको आटा भी दिखाती हूँ। आटा भी मैंने लगाकर तैयार किया है। बनाएंगे उसके बढ़िया से पेड़े और स्टार्ट करते हैं पराठा बनाना। तो लीजिए आटा देख लिया, तो मैंने पेड़े भी बना लिए हैं और फ्लेम ऑन करके मैंने रख दिया है तवा। अभी मैंने मीडियम फ्लेम पर ही रखा है और मीडियम फ्लेम पर ही हम बनाएंगे। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से मैंने पेड़े को अच्छी तरह से हाथों से ही फैला लिया है। इतना सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो जिस तरह से नॉर्मल रोटी वगैरह के लिए हम सॉफ्ट आटा लगाते हैं ना, वही आटा हमें चाहिए। तो एक पेड़े की मैंने स्टफिंग निकाल ली अलग से प्लेट के ऊपर। अब आपको होगा कि ये पराठा फटेगा तो नहीं। तो देखिए अगर आपको लगता है इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर है, वैसे तो मैं इसी तरह से बना लेती हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन अगर थोड़ा बहुत अगर आपको मॉइस्चर लगेगा कि हमारे पराठे फट ना जाएं, तो इसके ऊपर थोड़ा सा गेहूं का आटा ही स्प्रिंकल कर देंगे, जिससे इसमें जितना भी पानी होगा ना वो ये आटा सोख लेगा और आ, जो पराठा है आपका फटेगा ही नहीं। तो चलिए मैंने डाल दिया, मिक्स कर दिया है थोड़ा सा सूखा आटा। अब फटाफट से इसकी स्टफिंग हो गई हमारी तैयार। डालते हैं इसे इस रोटी के ऊपर।
तो जब भी आपका mix Veg Paratha बनाने का दिल करे ना, तो झटपट से ढेर सारी सब्जियों से इस तरह से आप पराठा बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस तरह का पराठा आपने कभी नहीं खाया होगा अपनी लाइफ में, और इस तरह से आप बनाइए और फटाफट से बनाइए और मुझे ज़रूर बताइए ये पराठा आपको कैसा लगा। तो इस तरह के दो वीडियोस मैं पहले से ही ऑल मतलब कि चैनल पर डाल चुकी हूँ। आपने काफ़ी प्यार दिया है उस वीडियोस पर, तो इस वीडियो पर भी आप प्यार दीजिएगा। और एक मेरी व्यूअर्स ने तो ये भी कहा है कि मैं टिफ़िन का मतलब कि बिज़नेस करती हूँ और मैंने आ, आपकी वीडियो देखकर इस पराठे को बनाना स्टार्ट किया है। सभी ने मुझे बहुत प्यार दिया है, तो मैं उसके लिए भी शुक्रगुजार हूँ। तो चलिए देखिए मैंने हाथों से ही कितना पराठा बेल लिया। अब हल्के हल्के हाथों से बेलन से भी इसे और थोड़ा सा बेल लेते हैं। तो बहुत ही बढ़िया ये हमारा पराठा बनकर तैयार होगा। वेजीज आप इसमें, मैं एक और बता दूं, आप इसमें स्वीट कॉर्न भी बॉईल करके ऐड कर सकते हैं। तो चलिए पराठा बेल लिया है और तवा भी हो गया है गरम, तो झटपट से डालते हैं इसे तवे के ऊपर। और फ्रेंड्स इसके अंदर जितनी भी वेजीज हैं ना, जब आप मीडियम फ्लेम पर इसे सेकेंगे तो वो सभी वेजीज स्टीम के साथ बहुत अच्छी तरह से कुक हो जाती है, कच्ची बिल्कुल नहीं रहती, पेट के लिए बिल्कुल ख़राब नहीं होती। तो आप इसे इस तरह से ज़रूर बनाएं। तो चलिए जब तक ये हमारा पराठा सिकता है तब तक हम दूसरी रोटी को भी बेल कर उसका भी स्टफिंग डालकर पराठा बेल लेते हैं। तो एक तरफ से थोड़ा सा सिक गया है तो ट्रांसफ़र करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, धीरे धीरे ही इसे आप पकाइएगा ताकि सभी वेजीज इसमें अच्छी तरह से पक जाएं। तो वैसे तो हम गोभी का पराठा बनाते हैं, कच्ची गोभी डालकर ही पराठा बनाते हैं, मूली का बनाते हैं तब भी कच्ची मूली डालकर बनाते हैं, तो कई भून भी लेते हैं उसे। तो इस तरह से भी पराठा हमारा बहुत टेस्टी बनेगा। तो देखिए दूसरी साइड से भी काफ़ी अच्छी तरह से सिक गया है। अब लगाते हैं इसके ऊपर मेल्टेड घी, बटर या आप ऑयल, जो भी आपका दिल करे आप इसके ऊपर लगाकर इसे बना सकते हैं, सेक सकते हैं। तो अलट पलट करते हुए इसके ऊपर लगाते हैं घी और इसे अच्छी तरह से क्रिस्प करेंगे फ्रेंड्स, ताकि ये खाने में बहुत ही कुरकुरा हो, मज़ेदार लगे। आप इसे बार-बार बनाकर खाएंगे। तो थोड़ा सा इसे प्रेस करते हुए अच्छी तरह से चारों तरफ से सेकेंगे। फ्लेम अभी भी इसकी मीडियम है, हाई फ्लेम मत कीजिएगा, मीडियम फ्लेम पर ही इसे सेकिएगा। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है, बहुत अच्छी खुशबू बहुत ज़बरदस्त आ रही है। जो हमने इसमें हींग का इस्तेमाल किया है ना, वो भी इसके लिए काफ़ी बेस्ट है, हमारे पेट के लिए भी काफ़ी बेस्ट है। तो आप इसे इस तरह से बनाइएगा और मुझे ज़रूर बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो चलिए बातों बातों में हमारा पराठा सीख गया है, आप देख ही रहे हैं। तो रखते हैं इसे प्लेट के ऊपर और इसी तरह से मैं झटपट से दूसरा पराठा भी बनाकर आपको दिखा देती हूँ। तो लीजिए डाल दिया तवे के ऊपर।
अच्छी तरह से इसे सेकेंगे दोनों साइड और लगाएंगे इसके ऊपर घी काफ़ी सारा, क्योंकि पराठा है ना तो घी के बगैर तो अधूरा है। तो ये देखिए ये भी तैयार हो गया और मैंने आपको कट करके भी दिखा दिया इसके अंदर कितनी अच्छी वेजीज हैं जो झांक रही हैं और ये खाने के लिए हो गया बिल्कुल तैयार। अगर वीडियो आई आपको पसंद तो प्लीज़ लाइक का बटन प्रेस कीजिए।